हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका इस यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में द प्लेटफॉर्म बुक का हिंदी का यहाँ पर ग्यारहवा practice set देखने वाले हैं। सारे प्रश्नों को विस्तृत ढंग से सॉल्व करेंगे, तो आप भी हमारे साथ एक एक प्रश्न को बनाते चलिए और वीडियो को अंत तक जरूर देखिए और जितना स्कोर आ रहा है वो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो चलिए एक एक प्रश्नों को बारीकी से अध्ययन करते हैं। पहला जो प्रश्न है फ्रेंड्स, निम्नलिखित में कौन सा अर्थालंकार नहीं है? देखिए फ्रेंड्स, अलंकार जो होता है वह दो प्रकार का होता है, एक होता है अर्थालंकार और दूसरा होता है शब्दालंकार। तो यहाँ पर देखिएगा तो अर्थालंकार के प्रकार जो होता है भ्रांतिमान होता है, दूसरा होता है विभावना, तीसरा होता है विरोधाभास, और जो श्लेष अलंकार देख रहे हैं ये जो है शब्दालंकार के प्रकार है। तो यहाँ पर जो है आप ये तीनों जो देख रहे हैं ये जो है अर्थालंकार के प्रकार है और श्लेष जो है शब्दालंकार के प्रकार है। तो बोला है कि कौन सा अर्थालंकार नहीं है, तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि उत्प्रेक्षा अलंकार कब हो सकता है। देखिए फ्रेंड्स, मैं जल्द ही अलंकार पर आपको एक ट्रिकी वीडियो लेकर आने वाला हूं ताकि आपको आपको जो है अलंकार पहचानने में दिक्कत ना हो। देखिए अभी आप जो है समझ लीजिए कि उत्प्रेक्षा अलंकार कब होता है, जब उपमेय में उपमान की कल्पना हो तब जो है उत्प्रेक्षा अलंकार होता है। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए संधि से संबंधित क्वेश्चन है, गौ प्लस चरती की संधि है। देखिए जहाँ भी आप दो बिंदु ये देख देख रहे हैं, यहाँ जो है दो बिंदु देख लीजिएगा, वह जो है अगर पूछ दे कौन सा संधि है तो वह जो होगा विसर्ग संधि होगा। ठीक है फ्रेंड्स, और विसर्ग संधि में जहाँ भी आप च और छ देख लीजिएगा तो वह बदल कर स में हो जाता है। तो इस हिसाब से आपका जो है इसमें सही जो है ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका संधि। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए, निम्न में से कौन सा चक्रपाणि में प्रयुक्त समास है। चक्रपाणि मतलब चक्र जिसके हाथ में हो, तो किसके हाथ में चक्र होता है? विष्णु जी के हाथ में। तो यहाँ पर दो शब्द मिलकर किसी तीसरे का अर्थ बता रहे हैं तो उसमें कौन सा समास होगा? बहुव्रीहि समास होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए, कपाट का तद्भव शब्द है, तो कपाट का जो तद्भव शब्द है वो है किवाड़। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि खिड़की किस प्रकार का शब्द है, तो देखिए फ्रेंड्स खिड़की जो है आपको देश में उत्पन्न हुआ है इसलिए देशज शब्द है। नेक्स्ट है यहाँ पर देखिए, रेखांकित सर्वनाम का प्रकार चिन्हित कीजिए। देखिए यहाँ पर वाक्य दिया है, इसमें इसको पहचानना है कि ये कौन सा सर्वनाम है। बोला है कि कोई तो होगा जो तुम्हारी सहायता कर सके, कोई तो होगा, यहाँ पर जो है निश्चय निश्चित की बात नहीं किया गया है, तो ये जो है अनिश्चयवाचक जो है सर्वनाम है। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए, पुस्तकें धराधर बिक रही है में धराधर में कौन सा रूप है। देखिए फ्रेंड्स, जहाँ भी आ जाए धराधर या तर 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 या आपका आ जाए पट पट, तो यहाँ पर जो है क्रिया विशेषण हो जाता है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है देखिए, इसमें आपको चुनना है कि कालवाचक क्रिया विशेषण कौन सा नहीं है। कालवाचक मतलब जो समय से संबंधित हो, तो समय से तो आजकल संबंधित है, प्रतिवर्ष संबंधित है, बाहर भीतर जो है ये जो है स्थान से संबंधित है, तो इसलिए ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। वहीं अगर बहुधा की बात किया जाए तो ये होता है हमेशा, अक्सर, ये भी जो है समय से संबंधित है, ठीक है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो नवीन शिक्षा प्रणाली में विद्यार्थियों को प्रेरित किया जाता है। अब जो है जो नई शिक्षा प्रणाली है इसमें विद्यार्थियों को प्रेरित क्यों किया जाता है? ऑप्शन ए है प्राचीन परंपराओं को सम्मान करने के लिए, बी है राष्ट्रहित में कार्य करने के लिए, सी है रोजगार करने के लिए और डी है किसी के लिए नहीं। तो देखिए फ्रेंड्स, जो नई शिक्षा प्रणाली में विद्यार्थियों को राष्ट्रहित में कार्य करने के लिए प्रेरित किया जाता है, ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए, प्राचीन समय में विश्व में शिक्षा और संस्कृति का प्रमुख केंद्र था। इसमें बताना है कि कौन सा देश प्राचीन काल में शिक्षा और संस्कृति का प्रमुख केंद्र था। तो ऑप्शन नंबर डी यानी कि भारत जो था वो प्राचीन काल से ही शिक्षा और संस्कृति का प्रमुख केंद्र था। यहाँ पर नालंदा विश्वविद्यालय था, तक्षशिला था, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए व्याकरण, यहाँ पर देख लीजिए व्याकरण का वह विभाग जिसमें शब्द के भेद, रूप, बनावट आदि का वर्णन होता है वह क्या कहलाता है। तो देखिए शब्द के भेद के रूप बनावट का वर्णन कर रहे हैं तो उसमें कौन सा विचार होगा? देखिए वह शब्द विचार होगा, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर देख लीजिए, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है देख लीजिए कि जो भाववाचक संज्ञा नहीं है उसका चयन कीजिए। देखिए इसमें से भाववाचक संज्ञा कौन नहीं है वह बताना है। तो सुंदरता भी भाववाचक होता है, करुणा भी भाववाचक होता है, अमीरी भी जो है भाववाचक संज्ञा। यहाँ पर पढ़ाई जो है भाववाचक जो है संज्ञा नहीं है, इसलिए ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। कौन सा शब्द नेत्र का पर्यायवाची है, यानी आंख का पर्यायवाची बताना है। तो आंख का पर्यायवाची जो होता है वह अक्षी होता है। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर देखिए, इनमें से तत्सम शब्द का चयन कीजिए। इनमें से आपको बताना है कि कौन सा तत्सम शब्द है। तो देखिए दिन जो है ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, दिन जो है तत्सम शब्द जो है यहाँ पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर फूल का पर्यायवाची शब्द नहीं है, फूल का इसमें पर्यायवाची शब्द बताना है। तो फूल का तो पर्यायवाची शब्द पुष्प होता है, कुसुम भी होता है और सुमन भी होता है, यानी कि ऑप्शन नंबर सी जो है तनुजा, ये जो है फूल का पर्यायवाची शब्द नहीं है और नहीं है, इसलिए इस क्वेश्चन का right answer option number C होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि परिणामवाचक क्रिया विशेषण अव्यय है, इसमें से बताना है कि कौन सा परिमाणवाचक है। तो देखिए इसमें आपको परिणामवाचक जो है क्रिया विशेषण ये जो है इतना मिलेगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। आंशिक शब्द में कौन सा प्रत्यय लगा है ये बताना है, तो आंशिक में ऑप्शन नंबर सी इक लगा है। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है तिलक किस प्रकार का शब्द है? तो देखिए फ्रेंड्स, तिलक जो है आपका तत्सम शब्द है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि खोज शब्द का पर्यायवाची शब्द बताइए। तो खोज मतलब क्या? आविष्कार करना। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है मधुकर शब्द का पर्यायवाची शब्द नहीं है। देखिए मधुकर शब्द, मधुकर का मतलब होता है भौरा भी होता है, मृंग भी होता है और भ्रमर भी होता है। तो यहाँ पर शहद बेचने वाला ये जो है अर्थ नहीं होता है, पर्यायवाची नहीं होता है और नहीं होता है इसलिए पूछा है, है कि नहीं है, तो ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है यहाँ पर उषा शीर्षक कविता के कवि कौन है? देखिए हमने साहित्य से एक वीडियो बनाया है, अगर आपने नहीं देखा है तो वो जो है हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो उषा जो है शीर्षक कविता जो है वह लिखे थे Shamsher Singh Bahadur. Option number C इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कि जूठन शीर्ष रचना हिंदी साहित्य की कौन सी विधा है? देखिए जूठन जो रचना किया गया था वह कौन सी विधा है? तो जूठन जो है आत्मकथा है और ये जो आपका आत्मकथा है वो जो है ओम प्रकाश वाल्मीकि का है। ठीक है, ये आपको ध्यान में रखना है। यहाँ पर देख लीजिए नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, औरों को हंसते देखो मनु, हंसो और खुश पाओ, उपरोक्त उक्तियाँ की किस पुस्तक की है? ये जो बताना है, जो यहाँ पर पंक्तियाँ दी हुई है ये किस पुस्तक से लिया गया है? तो देखिए ये जो लिया गया है वह आपका कामायनी पुस्तक से लिया गया है और इस पुस्तक के लेखक जो थे वह जयशंकर प्रसाद थे। ठीक है फ्रेंड्स, इतने बात आपको ध्यान में रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भानु प्लस उदय का संधि विच्छेद क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा भानुदय। खेद शब्द का विलोम शब्द नहीं है। देखिए फ्रेंड्स, खेद का मतलब होता है नाराज। ठीक है, तो नाराज का तो विलोम यहाँ पर हर्ष भी होगा, प्रसन्नता भी होगा, खुश भी होगा, लेकिन दुख जो है नहीं होगा। तो ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मुदित महीपति मंदिर आए किनका उदाहरण है? देखिए फ्रेंड्स, जब एक ही वर्ण बार बार आए, जैसे यहाँ पर देखिए म, इसमें भी म और इसमें भी म आया है, ठीक है, तो बार बार आए तो वह जो है आपका अनुप्रास जो है होता है। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पर देख लीजिए, शेर दहाड़ता है यह वाक्य क्रिया के लिए उदाहरण है, तो ये जो है अकर्मक क्रिया है। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। तो आज का इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।